Hello everyone, in this video we will discuss the topic जो कि आपका किस चैप्टर से रिलेटेड है, Chapter-9 से रिलेटेड है। और आपका Topic क्या है कि relation between culture and Myths, कि किस तरीके से culture और Myths का रिलेशन होता है आपस में। culture मतलब कोई भी जगह होती है तो वहाँ का एक स्पेसिफिक culture होता है, वहाँ की, वहाँ का रहन सहन, उनका बोलना, उनका ड्रेसिंग सेंस, उनका फेस्टिवल सेलिब्रेट करना, सारी चीज़ें आ जाती है हमारे culture के अंदर। और Myths आपको पता है, Myths explain in society and it concern with the value to itself, because जितने भी Myths होते हैं वो कहाँ एग्जिस्ट करते हैं, सोसाइटी के अंदर एग्जिस्ट करते हैं। They provide models of behaviour in the time of crisis. Every myth provide a model of behaviour. It means what, कि क्या करना है क्या नहीं करना है, इनसे रिलेटेड Myths होते हैं। जैसे कि अगर डे टू डे लाइफ में अगर एग्जांपल दें तो प्लांट होता है, उसकी बात कर रही हूँ मैं, तो ये भी क्या होता है, इसके पीछे भी एक मिथ होता है। रियलिटी क्या है कोई नहीं जानता, क्योंकि ये कहीं पे चीज़ें मेंशन नहीं है, बट जैसे किसी ने बोला जनरेशन टू जनरेशन ये चीज़ें पास ऑन होती चली गई। Myths never have authors, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जितने भी Myths होते हैं उनके कोई ऑथर थोड़ी होता है। ऑथर तो कब होगा, जब वो चीज़ रिटर्न फॉर्म में कहीं अवेलेबल होगी। जब कोई चीज़ रिटर्न मटेरियल में अवेलेबल नहीं है तो उसका ऑथर कैसे हो सकता है? इसका मतलब किसी ने उसे लिखा नहीं है, वो माउथ टू माउथ स्प्रेड हो रही है सोसाइटी में from one generation to next generation. We just inherit later literally version of the stories. With the help of stories we know the myth. अगर किसी पर्टिकुलर स्टेट की बात करें तो अगर हम राजस्थान का एग्जाम्पल लेते हैं तो राजस्थान के जो Myths होंगे, जो बिलीफ्स होंगे, वो किससे रिलेटेड होंगे? वहाँ के culture से, राजस्थान के culture से और वहाँ की सोसाइटी से रिलेटेड होंगे। क्योंकि Myths किसको देख के बनाए जाते हैं? सोसाइटी को देख के बनाए जाते हैं या culture को देख कर ही बनते हैं, ठीक है। तो इसीलिए बोला जाता है कि जो Myths होते हैं और जो culture होता है उन दोनों का आपस में एक स्ट्रॉन्ग रिलेशन होता ही है। They tells us about how people live with the tradition, because Myths के थ्रू ही लोग बताते हैं कि कैसे लोग रहते थे। राइट now अगर एग्जाम्पल लें रामायण महाभारत का, तो अगर महाभारत का एग्जाम्पल लें तो अगर हमें आज पता है कि कितने दिन, अ, युद्ध था, जो वॉर था वो चला था, या पितामह भीष्म के बारे में पता चलता है कि वो कितने दिनों तक सरवाइव कर पाए थे और उनको ये था कि जब तक वो नहीं चाहेंगे उनकी डेथ नहीं होगी। तो ये सारी चीज़ें हमें कहाँ से पता चलती हैं? ये सारी चीज़ें हमें आप मिस कह सकते हैं वहाँ से ही पता चलती हैं कि जैसे जैसे एक जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन में लोगों ने अपनी कम्युनिकेशन स्टार्ट की, अपने व्यूज शेयर किए। पॉइंट है लाइफ लिविंग स्टाइल क्या होता है कि रहने का तरीका, कैसे भी कोई रहता है और किस तरीके से वो अपनी लाइफ को जीते हैं।
Morality and shortcoming in the morality की भी बात करते हैं किसके अंदर, इसी Myths के अंदर। The human emotions, जितनी भी चीज़ें होती हैं वो सारी इसी के अंदर आ जाती है। दे टेल्स अस, अब ये दे वर्ड जो बार बार यूज़ हो रहा है ये Myths के लिए यूज़ हो रहा है, Myths यूज़ ना करके यहाँ पे दे का यूज़ किया गया है। They tells us about the human celebration as well as tragic aspect of human society. अब इसके साथ साथ ये क्या बताते हैं, सेलिब्रेशन को बताते हैं कि किसी भी चीज़ का सेलिब्रेशन किस तरीके से होता या होना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए आप किसी भी पूजा पाठ से रिलेटेड देख लीजिए, वो कहीं पे रिटर्न में नहीं लिखा होगा किसमें क्या कैसे करना है। अभी प्रेजेंट now days कुछ बुक्स में आपको मिल जाएगा जो एस्थेटिक बुक्स होती हैं, लेकिन वो क्या एक मिथ की टूवर्ड्स एक जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन में उसके सारे रूल्स रेगुलेशन पास ऑन होते रहते हैं। अच्छा, जैसे कि एक एग्जांपल अगर आपको बोला जाए कि जब बोलते हैं कि जब मैरिज सिस्टम होता है तो उसमें कुछ रिचुअल्स होते हैं। अब ऐसा तो नहीं है, वो भी एक culture का ही हिस्सा है। अब Myths क्या होता है, लाइक लाइक हिंदूज़ में जो होता है वो सिंदूर वियरिंग का या मंगलसूत्र वियरिंग का जो शादी में एक रिचुअल होता है, वो भी क्या है, वो भी पास ऑन होता चला गया, वो भी एक तरीके की, और उसके पीछे Myths होते हैं कि अगर ऐसा नहीं होगा तो ऐसा हो जाएगा, राइट। तो ये एक एग्जाम्पल है that's I am giving you for understanding only, क्योंकि लिखना आपको वही है जो आपका टेक्स्ट बोलता है। ये एग्जाम्पल सिर्फ आपकी अंडरस्टैंडिंग को स्ट्रॉन्ग करने के लिए दे रही हूँ मैं। The celebration include the festival, the ritual and the occasions. The tragic aspect कौन कौन से होते हैं? ट्रैजिक आस्पेक्ट जैसे किसी की डेथ हो गई या बहुत ज़्यादा उसको क्या हो गया, लॉस हो गया। Tragedy means, tragedy means not happy ending, और ट्रैजिक मतलब कि जो दुख से भरा हो। साइड बाय साइड में इन वर्ड्स को भी इसलिए एक्सप्लेन कर रही हूँ कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जिनका ग्रेजुएशन में इंग्लिश बैकग्राउंड नहीं रहा होगा, तो वो कंफर्टेबल फील करें। Myths help in formulating and rendering an image of the universe. Universe की इमेज को बनाने में भी जो Myths हैं वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। Myths help in the validating and maintaining some specific social order. I am repeating, myths help us in the validating and maintaining some specific social orders. ये एक रिलीजियस एक्सप्लेनेशन भी होता है about the origin of beginning of particular custom और the world, कि आप इसे ओरिजिन पॉइंट मान सकते हो किसको, मिथ को, किस चीज़ का origin point, beginning of particular custom, कि किसी भी कस्टम की शुरुआत हो रही है वर्ल्ड की, या फिर वर्ल्ड की शुरुआत हो रही है।
Myths is considered as a traditional story, especially one concerning the early history of the people, for explaining a natural or social phenomenon and typically involving supernatural being or e- events. कि Myths के अंदर ही एक और बात भी होती है, वो क्या होता है कि इसके अंदर सुपरनेचुरल इवेंट्स का भी यूज़ किया जाता है। सुपरनेचुरल बीइंग्स और इवेंट्स का यूज़ किया जाता है। आपने कुछ ऐसे Myths ज़रूर सुने होंगे अपने घर में जो आपको सुन के लगता होगा नहीं, this is not possible in this era, लेकिन फिर भी कुछ लोग उनको एक्सेप्ट करते हैं, उनको मानते हैं। It carries the cultural values of culture from the one soul to another और one generation to next generation from the part of world. अब ये बात बार बार रिपीट हो रही है कि जितने भी Myths होते हैं वो क्या करते हैं, वो कल्चरल वैल्यूज़ को क्या करते हैं, एक जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन में फॉरवर्ड करते हैं, ठीक है। और साथ के साथ जितनी भी जो स्टोरीज़ की मीडियम से वो नई चीज़ें लोगों को सिखाना चाहते हैं वो भी इससे ही, किसके थ्रू होता है, Myths के थ्रू थ्रू ही होता है, एक जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन में पास ऑन होता है। हर एक Myths के पीछे अगर हम देखें तो कोई ना कोई साइंटिफिक लॉजिक होता है, बट ऑन that time लोग साइंस को तो जानते नहीं थे और उसको मानते भी नहीं, इसीलिए कहीं ना कहीं जो Myths के टूवर्ड्स उसको जोड़ा गया था। अगर मैं एक एग्जांपल लूँ तो कहते हैं कि फास्ट करने से भगवान जो हैं वो खुश होते हैं। लाइक अगर इसको साइंस के लैंग्वेज में बोले तो अगर वीक में आप एक दिन खाना नहीं खाएँगे तो जो आपके बॉडी के पार्ट्स हैं वो रिलैक्स करेंगे, ठीक है। तो जैसे ह्यूमन बींग्स को नॉर्मल सभी को रेस्ट चाहिए होता है। आप देखते हैं कोई भी प्रोफेशन हो, कोई भी जॉब हो, आपको वीक में एक दिन की छुट्टी मिलती है संडे की, और कुछ कुछ प्रोफेशन में तो सैटरडे और संडे दोनों की छुट्टी मिलती है। कुछ ऐसे भी हैं जहाँ पे कोई डे डिसाइड नहीं है, कभी भी किसी एक दिन पे मिल जाती है। लाइक डॉक्टर्स का जो प्रोफेशन है या नर्सेज हो गई, उनमें क्या होता है वीक में कोई भी एक छुट्टी मिल जाती है। क्यों? क्योंकि एक दिन में जो बॉडी है वो रिलैक्स कर ले ताकि फिर से वो रिफ़्रेश हो जाए काम करने के लिए, इसीलिए ऐसा है। अब इसे मिथ मान लो या कुछ और मान लो कि फास्ट रखने से भगवान खुश होते हैं, ब्लेसिंग्स पूरी करती है, लाइफ बढ़ती है। और साइंस बोले तो, साइंस बोले तो क्या, साइंस बोले तो एक दिन नहीं खाने से आपका जो बॉडी सिस्टम है, आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, उसको रिलीफ मिलता है। <coughs> Here I am explaining only the content. इसका मेरे पर्सनल व्यूज़ से कोई वो नहीं है कि मैंने इस चीज़ को ऐसे समझा है, सिर्फ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए कुछ एग्जांपल्स मैं आपको दे रही हूँ। Myths is a story or an idea that believed by many people. When something is believed by many people, it becomes a part of the cultural life of those people. कि Myths क्या होता है कि एक ऐसी स्टोरी की तरह होता है। मिथ एक खुद एक स्टोरी है जो एक आइडिया, एक बिलीफ लोगों को होता है उसके ऊपर, और जब बहुत सारे लोग किसी चीज़ में बिलीव करने लग जाते हैं, उस चीज़ को एक्सेप्ट करने लग जाते हैं, उस चीज़ को एग्री करने लग जाते हैं, तो वो चीज़ उनके culture का हिस्सा बन जाती है, उनका जो कल्चरल लाइफ है उसका हिस्सा बन जाती है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि जो Myths हैं, अगर शॉर्टली बोले तो देखो Myths कहाँ सर्वाइव करते हैं, लोगों के बीच में, ठीक है, और लोग कहाँ रहते हैं, सोसाइटी में रहते हैं, और सोसाइटी में रहते हैं तो उनका अपना एक culture है, अपनी एक लैंग्वेज है, अपना एक है। तो जब Myths भी वहीं रह रहे हैं, लोग भी वहीं रह रहे हैं, culture का हिस्सा है, तो क्या होगा, ये आपस में क्या इनके बीच में एक स्ट्रॉन्ग रिलेशन बनता हुआ नज़र आता है इस अंदर। तो इस तरीके से we can say that Myths are related with cultural, uh, life of the people, और you can say in another word there is a huge relationship between Myths and culture. So and this is the part of life और पीपल की लाइफ में सर्वाइव करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये कम Meg 16 पे कंटिन्यू काम हो रहा है। तो Meg 16 जितने भी स्टूडेंट्स ने लिख लिया है, आप इसको डे टू डे जितना भी वीडियोस आ रहा है उसको साइड बाय साइड इसको, अ, क्या करेंगे, आप नोट्स बना सकते हैं, नहीं तो एटलीस्ट 2-3 बार सुन लेंगे तो चीज़ें आपके दिमाग में चलने लगेंगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है, कंटेंट पसंद आता है तो ज़रूर मुझे बताइए। And how you can tell me, आप कैसे बता सकते हैं, आप लाइक करके और कमेंट करके ही तो बताएंगे ना। Like and comment is a medium between me and you, तो हमारे बीच का एक कनेक्शन भी रहेगा और मुझे पता भी चलेगा कि आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं। So take care and good bye.